हैं और about to का जो structure होता है वो basically subject plus is mr plus about to plus verb का first form then object ये इसका structure होता है और इसी के according हमें आपर translation करते हैं तो इसमें कुछ examples के जरीए हम इसको समझ लेते हैं ताकि ये और अच्छे से clear हो जाए आए देखते हैं मैं इन दोर जाने ही वाला हूं मैं इन दोर जाने ही वाला हूं इस sense में subject है I am about to I am about to go to इन दोर तो ये बन गए आपका I am about to go to इन दोर मैं इन दोर जाने ही बाला हूं कोई भी काम हम करने ही बाले हैं उस sense के लिए हम about to का use करते हैं नेक्स है हम करते हैं